नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी, टेस्टी सी और झटपट से बनने वाली मीठी सेवैयाँ। ये मीठी सेवैयाँ जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तब आप बना सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लगती है। उसके लिए गैस को ऑन करके हम एक कढ़ाई रख देंगे और इसमें हम डालेंगे घी। अब देखिए मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक बड़ा चम्मच घी। जैसे ही गर्म हो जाए थोड़ा सा सूखा नारियल को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर डाल दे और थोड़ी सी मतलब समझ लीजिए जितनी आप डालना चाहे काली किशमिश आपको डाल देनी है। इन दोनों को हमें घी के अंदर भूनना है। जब तक देखिए ये जो किशमिश हमने डाली है ना फूल जाना तब तक इसे भूनना है। उसके बाद इन दोनों को आपको निकाल लेना है और इन दोनों की क्वांटिटी आपके ऊपर है कितना आप डालना चाहे, ज़्यादा भी डाल सकते हैं कम भी। अब बचे हुए घी के अंदर हम ये सेवैयाँ डाल देंगे। ये भुनी हुई सेवैयाँ हैं, ये मैंने इस्तेमाल की है एक कप जितनी। इसे हम और भूनेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर, बिल्कुल धीमी आंच पर भूनना तीन से चार मिनट के लिए। पर इसे लगातार चलाना है, रुकना नहीं है, नहीं तो ये जल सकती है। तो इस बात का ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग तीन से चार मिनट हो गए और सेवैयाँ देखिए अच्छे से भुन गई हैं। तो इसके अंदर आप डाल देंगे ये घी में जो हमने भून के रखे थे सूखा नारियल और किशमिश वो, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से, देखिए कुछ इस तरह से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही एक गिलास पानी। अब पानी है ना, देखिए एक गिलास ही डालना है क्योंकि अब हम इसके अंदर चीनी भी डालेंगे तो उसका भी पानी छूटेगा। तो बस एक गिलास जितना ही पानी डालना, अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेना। देख सकते हैं इस तरह से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप चीनी। अब चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आप मीठा खाना पसंद करते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और इसे खुला ही पकाना है जब तक इसका पानी सूख जाए। लगभग देखिए कुछ इस तरह से हो गई है। तो इसे ढककर धीमी आंच पर हम तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। तो तीन से चार मिनट हो गए हैं और आप देखिए ये बढ़िया सी हमारी टेस्टी सी मीठी सेवैयाँ बनकर तैयार है। बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद है। ये ऐसी सेवैयाँ हैं, खाने में भी बढ़िया लगती है। ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.